अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी खैरियत से हैं। आज जाने निकल गए हैं वलीमे के लिए। मैं रेडी हो गई थी एंड फिर मैं चली गई थी ऊपर देखने के लिए मम्मी और बसीरत रेडी हुए हैं या नहीं। वो दोनों भी रेडी हो गए थे। आज बसीरत आ रही थी हमारे साथ वलीमे में, निके में वो नहीं आ पाई क्योंकि अरहम की थोड़ी सी तबीयत का इशू था, इसकी वजह से वो नहीं आ पाई। लेकिन आज वो हमारे साथ चल रही थी और वो भी रेडी हो गई थी। वहाँ पर <laughs> जाने के बाद मम्मी ने कहा मेरे बाल थोड़े ठीक नहीं बने, तो वहाँ पर जाके मैं थोड़ा सा टचअप कर रही थी, अपने बाल वाल सारे जो है वो सही कर रही थी। एंड उसके बाद हम निकल गए थे। और हम भी देखिए यहाँ पर रेडी हो गया था। आज पता नहीं क्यों आयरा घर से निकलते समय ही बहुत ज़्यादा क्रैंकी हो गई थी, घर पे ही रोने लगी थी वो। उसके बाद हमने लॉक वॉक किया, पापा जो है नीचे कार में वेट कर रहे थे और हम निकल गए। फाइनली हम पहुंच गए थे वेन्यू पर भी। और वहां पर जाने के बाद यहाँ पर देखिए मम्मी पापा मेरे हस्बैंड सारे हम चले गए थे। मीर हमारे साथ नहीं थे क्योंकि उन्हें अपने बिज़नेस के मामले से बाहर जाना पड़ा था, तो वो नहीं थे। बस हम सारे लोग जो हैं वो चले गए थे वलीमे में। और आज थैंकफुली हम जल्दी चले गए थे। जब तक हम जाते हैं ब्राइड एंड ग्रूम जो है वो अभी तक नहीं आए थे। अगर आपको याद होगा तो नवाज़ के वलीमे में हम इतना लेट पहुंचे थे, सारा सब कुछ हो गया था और रस्में वस्में भी ऑलमोस्ट स्टार्ट हो गई थी, इतना लेट पहुंचे थे। लेकिन इस बार थैंक्स टू पापा, उनकी वजह से हम जल्दी निकले थे और वलीमे में जल्दी पहुंच गए। और जाते साथ ही देखा कि दादी वगैरह सारे बैठे हुए थे, उनसे बातें कर ली। और उसके बाद यहाँ पर आ गए थे क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा मस्ती कर रहे थे, तो उन्हें देखना भी तो ज़रूरी होता है, तो वहाँ पर खड़े होकर बच्चों को भी देख रहे थे। और उसके बाद बच्चों को खाने थे स्नैक्स वगैरह, तो वही देखने के लिए हम जा रहे थे। और सभी बच्चे से एक ही सवाल पूछ रहे थे कि वो निके पे क्यों नहीं आई, और सभी को वो बता रही थी कि अरहम की तबीयत थोड़ा गड़बड़ थी, इसकी वजह से वो नहीं आ पाई। और उसके बाद यहाँ पर देखें ब्राइड एंड ग्रूम जो है वो आ गए थे, माशाल्लाह बहुत ही प्यारे लग रहे थे दोनों साथ में। और यहाँ पर देखें ये दोनों बैठे हुए यहाँ पर गप्पे लड़ा रहे थे। आई थिंक ये दोनों ही बिज़नेस के बारे में बात कर रहे थे क्योंकि बिजनेसमैन जो है बिज़नेस के अलावा उनके पास और कोई टॉपिक होता नहीं डिस्कस करने को, तो आई थिंक ये दोनों वही बारे में बात कर रहे थे। और यहाँ पर देखें आयरा बहुत ज़्यादा क्रैंकी थी, जैसे कि मैंने कहा था आज तो सारे वलीमे में जो है उसने बस रोया ही रोया है क्योंकि पता नहीं क्या हो रहा था। निके के दिन वो बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही थी, लेकिन आज वो बहुत ज़्यादा क्रैंकी थी, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी हो गई थी, पता नहीं क्यों। और यहाँ पर देखने के बाद हम चले गए थे डिनर करने के लिए। सारे हमारी सारी फैमिली जो है इकट्ठा बैठ गई थी एक ही टेबल पर डिनर करने के लिए।
सरप्राइजिंगली आज आमिर खुद से यहाँ पर खाना खा रहा था, क्योंकि चाहे वो घर पे हो या फिर हम कहीं पर भी जाए, किसी भी फ़ंक्शन में जाए, आमिर को जो है वो खिलाना पड़ता है। लेकिन आज सारे बच्चे जो हैं, उसके फ्रेंड्स जो उसके कज़िन्स हैं, वो अपने हाथों से खा रहे थे तो उसने कहा कि मैं भी अपने हाथों से खाऊंगा और वो यहाँ पर अपने हाथों से खा रहा था। और खाने का इंतज़ाम माशाल्लाह बहुत अच्छा था, लेकिन हम ठीक से एंजॉय नहीं कर पाए क्योंकि आयरा तो चिड़चिड़ी थी ही, वो तो रो ही रही थी शायद नींद की वजह से, लेकिन उसे देखकर अरहम भी इतना ज़्यादा रोने लगा, इतना ज़्यादा रोने लगा। बेचारी बसीरत ने तो खाना ही नहीं खाया, उसने आधे विधे में जो है अपना खाना छोड़कर उड़ गई, क्योंकि जब वो रोने लगता है उसे उसकी मम्मा के अलावा कोई नहीं संभाल सकता, वो हमारे पास भी नहीं आता, तो उस बेचारी ने खाना छोड़ के उड़ गई और अरहम को संभालने लगी और हम भी जैसे तैसे जो है खाना खा के निकल गए और उसके बाद आ गए थे आइसक्रीम खाने के लिए। और यहाँ पर भी आइसक्रीम स्टॉल्स और फ्रूट्स के जूसेस वगैरह ये सारा बहुत कुछ था, लेकिन हमने खाना खा लिया था तो इसकी वजह से और कुछ नहीं खाया, बस आइसक्रीम खाई और थोड़ा सा जूस पिया। लेकिन बच्चों के लिए यहाँ से थोड़े बहुत फ्रूट ले लिए, क्योंकि बच्चों ने दोनों के दोनों ने कुछ नहीं खाया था, अरहम और आयरा ने। तो हमने सोचा एटलीस्ट थोड़ा बहुत फ्रूट्स खिला देंगे, तो उन दोनों के लिए फ्रूट्स लेके वहाँ से खिला दिया। और यहाँ पर देखें पापा उनके सारे कज़िन्स से जो है वो बातें करते हुए वो बहुत एंजॉय कर रहे थे, क्योंकि कभी कभार तो मिलते हैं तो एंजॉय करना तो बनता है, तो वो बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे। और हम दोनों यहाँ पर बहनें खड़े होकर अपने बच्चों को संभाल रही थी और तभी मेरे हस्बैंड आए, उन्होंने कहा कि कुछ खाया है या नहीं, तो वही डिस्कशन हो रहा था कि खाने को तो था लेकिन बच्चों के रोने की वजह से कुछ नहीं खा पाए हम दोनों। और वहाँ से खाने पीने के बाद सबसे मिल लिया माशाल्लाह माशाल्लाह से पापा की जो फैमिली है बहुत बड़ी है माशाल्लाह, सारे उनके कज़िन्स वगैरह जो है उन सबसे मिले। एंड व्लॉगिंग एक ऐसी चीज़ है, वीडियो एक ऐसी चीज़ है जो विदाउट परमिशन ली नहीं जा सकती। तो जिन्होंने कहा कि वो वीडियोस देखते हैं और वो वीडियो में आना पसंद करते हैं, बस उन लोगों का ही यहाँ पर मैंने वीडियो व्लॉग जो भी है वो शूट किया है। यहाँ पर चाचा चाची से मिल लिए, उनका थोड़ा बहुत वीडियो ले लिया और उसके बाद हम जाने लगे थे स्टेज पर दूल्हा दुल्हन से मिलने के लिए। यहाँ पर देखिए मैं और मम्मी चले गए थे उन दोनों से मिलने के लिए और दोनों से मिल लिया, फ़ोटोज़ वगैरह सारा खिंचा लिया। बसीरत अरहम भाभी भी बहुत ज़्यादा रो रहा था तो उसके पास ही वो नहीं आई, बस मैं और मम्मी जो है हम दोनों मिलकर आ गए। और नीचे आने के बाद बड़े अम्मी मिली, उनसे बातें की। ये पापा के जो सबसे बड़े भाई हैं उनकी वाइफ है माशाल्लाह से, इंक्लूडिंग पापा, पापा के आठ भाई बहन हैं, तो ये सबसे बड़े भाई की वाइफ और उनके बच्चे जो बड़े अम्मी और मेरे दो कज़िन्स हैं उनसे मिले। और ये निके पे नहीं आई थी तो वही सारा पूछा, बातें वगैरह की, फ़ोटोज़ लिए, वीडियोज़ लिया और सारा सब कुछ किया। और उसके बाद बातें करने के बाद हम घर के लिए निकल ही रहे थे, तब चाचा आए और पापा और मेरे हस्बैंड दोनों को ले गए थे अपने साथ।
और वहाँ पर ले जाके उन्होंने जो है मेरे हस्बैंड को शॉल डाला, हार डाला और बहुत ही मोहब्बत से इज़्ज़त अफजाई की। चाचा ने घर पे आके जितनी मोहब्बत से हमें इनवाइट किया था, वहाँ पर हमने शादी में जाने के बाद उससे कई ज़्यादा मोहब्बत से, कई ज़्यादा एहतराम से उन्होंने हमारी मेहमान नवाजी की, बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रीट किया और शादी में जाके बहुत ही अच्छा लगा। और यहाँ पर देखिए मेरे हस्बैंड को डाला, उसके बाद यहाँ पर पापा को भी सेम शॉल डाल के, हाथ डाल के उन्हें भी जो है इज़्ज़त अफजाई की, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पर देखें हमारे दादा जो है वो नहीं है तो उनके बजाय दादी को जो है वो शॉल डल के उनकी भी बहुत अच्छी तरीके से इज़्ज़त की उन्होंने। उसके बाद हम वापस आ गए थे यहाँ पर बैठ के सारी गपशप लड़ाए, बातें की और उसके बाद हम निकल गए थे घर के लिए क्योंकि बहुत लेट हो गया था और दोनों बच्चों को बहुत ज़्यादा नींद आ गई थी, इसकी वजह से वापस आ गए घर।
The next day.
और नेक्स्ट डे हो गया था और घर पे रखा हुआ था वाटरमेलन और आयरा को वाटरमेलन बहुत पसंद होता है। तो उसने आमिर से इशारों में कहा कि उसे वाटरमेलन खाना है और आमिर हट करने लगा कि वो खुद कट करके अपने हाथों से आयरा को खिलाएगा। लेकिन हम अकेले उसे छुरी दे के तो नहीं छोड़ सकते तो इसलिए मेरे हस्बैंड आमिर की मदद कर रहे थे। कट करने के बाद आमिर ने हाथों से आयरा को जो है खिलाया।
A few moments later.
और शाम में फिर हम निकल गए बाहर। आज संडे का दिन था और सारा दिन घर पे ही बीत गया। संडे के दिन घूमने जाते हैं तो जाते हैं, वरना घर पे ही सारा दिन बिता देते हैं। लेकिन जैसे आप लोगों को पता है, संडे के दिन एक ड्राइव तो बच्चों की होनी ही होनी चाहिए, वरना दोनों के दोनों चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो हमने सोचा शाम में एक ड्राइव पर लेकर चल जाएँ, थोड़ा सा उनका मूड जो है वो फिक्स हो जाएगा। तो दोनों को लेकर हम निकल गए थे घर से और आयरा भी पीछे ही बैठना चाहती थी अपने भाई के साथ तो उसे भी पीछे बिठा दिया। और रास्ते में पेट देखा तो पेट्रोल नहीं था तो पेट्रोल सारा जो है वो फिल कर लिया। फिल करने के बाद हम वहाँ से निकल गए थे। और उसके बाद एज़ यूजुअल जहाँ से हम स्नैक्स खाते हैं स्ट्रीट सेवरी वहीं पर चले गए। आप लोगों को भी लगता होगा क्या हर दूसरे दिन सेम जगह जाते हैं, लेकिन करें भी तो क्या करें, घर के पास में यही थोड़ी जो जगह हैं वो अच्छा खाना मिलता है और बच्चों के हिसाब से हमें चलना पड़ता है। तो आमिर और आयरा को यही के थोड़े बहुत स्नैक्स जो है पसंद से खाते हैं। तो हमारे पास और कोई ऑप्शन तो है नहीं, इतनी लेट हम निकलते हैं तो हमारे पास दूर जाने का ऑप्शन तो होता नहीं तो घर के पास में जो बच्चों को पसंद है वहीं पर हम चले जाते हैं। तो ऑर्डर ऑर्डर हमने दे दिया था और सारा सब कुछ खा लिया था। वो भी क्या ही दिखाऊँ, जो हमेशा खाते हैं वही सारी चीज़ें इस बार भी खाई, मोमोज़ वगैरह सारी चीज़ें खा लिए और उसके बाद वहाँ से निकल गए थे। यहाँ पर देखें दस, सवा दस हो गए थे तो इतना अंधेरा हो गया था, ट्रैफिक जो है वो भी काफ़ी कम हो गया था। और उसके बाद गप्पे लड़ाते हुए हम आ गए थे घर।
The next day.
और नेक्स्ट डे हो गया था, आज मंडे का दिन था, लेकिन आज आमिर की छुट्टी थी क्योंकि मकर संक्रांति थी, इसकी वजह से स्कूल की छुट्टी। और तो सोचा हमने क्यों ना थोड़ा बहुत फ़ायदा उठाया जाए, थोड़ी बहुत शॉपिंग कर ली जाए, घर की ग्रॉसरीज जो है वो थोड़ी बहुत ले ली जाए। तो मैं और आमिर चले गए थे मेरे हस्बैंड के साथ सुपरमार्केट और वहाँ से जो कुछ भी थोड़ी बहुत चीज़ें बच्चों के लिए चाहिए थी, मेरे लिए चाहिए थी और घर के लिए चाहिए थोड़े मसाले वसाले सारा सब कुछ, वो यहाँ से हमने ले लिए हैं। और स्पेशली मुझे थोड़े से खड़े मसाले चाहिए थे जो कि घर पे सारे खाली हो गए थे तो यहाँ पर मैं वही चेक करी थी कि कौन सा वाला लेना चाहिए। तो यहाँ से ग्रीन टी वगैरह सारा सब कुछ देख दिखा के मैंने ले लिया और उसके बाद सारी शॉपिंग होने के बाद हम आ गए थे घर।
One hour later.
और उसके बाद घर आ गए थे। घर आने के बाद मैंने सारी चीज़ें जो है वो समेट ली और उसके बाद मैं आ गई थी किचन में, लग गई थी फटाफट काम पे क्योंकि आज डिनर में जो है मैंने किसी को इनवाइट किया था। इसी की तैयारी मैं यहाँ पर कर रही थी। फटाफट का सारे काम जो है वो निपटाने लगी थी। मैं ने किसे इनवाइट किया है, क्या बना रही हूँ, ये सारी चीज़ें जो है मैं अगली व्लॉग में बताऊँगी इंशाल्लाह। एंड इस व्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।